हेलो बच्चों, आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel toppers classes by SSS में फिर से एक बार पुनः स्वागत है। अभी हम लोग झारखंड बोर्ड क्लास ग्यारह Physics में कल चौदह जुलाई टर्म टू एग्जाम के लिए most very very important subjective question answer को पढ़ेंगे, जो कल के Physics परीक्षा में डायरेक्ट पूछा जाएगा। यानी कल के Physics एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को अभी हम बताएंगे। आप सभी को इन सभी प्रश्न को याद कर लेना है और पूरा क्लियर पढ़ लेना है। देखिए सवाल नंबर एक से, सवाल नंबर एक, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम को बताइए। पहला प्रश्न क्या है? थर्मोडायनामिक्स यानी ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम को बताइए। आंसर, उत्तर, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के अनुसार सी पी सी यू से बड़ा होता है। क्या बोला? थर्मोडायनामिक्स का फर्स्ट लॉ कहता है सी पी सी यू से बड़ा होता है, यानी जब स्थिर आयतन पर किसी गैस को ऊष्मा दी जाती है तो संपूर्ण ऊष्मा उसके ताप बढ़ाने में व्यय होती है, खर्च होती है। परंतु जब स्थिर दाब पर, कांस्टेंट प्रेशर पर किसी गैस को ऊष्मा दी जाती है तो उसका कुछ भाग आयतन बढ़ाने में खर्च होता है एवं बाकी भाग उसके ताप वृद्धि में खर्च हो जाता है। अतः सी पी सी यू से बड़ा होता है। ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या बोला? सी पी सी यू से बड़ा होता है, यानी जब स्थिर आयतन पर किसी गैस को ऊष्मा देते हैं तो संपूर्ण ऊष्मा उसके ताप बढ़ाने में खर्च हो जाता है। परंतु जब स्थिर दाब पर, कांस्टेंट प्रेशर पर किसी गैस को हीट देते हैं, ऊष्मा दी जाती है तो उसका कुछ भाग आयतन बढ़ाने में व्यय होता है एवं बाकी भाग उसके ताप वृद्धि में व्यय होता है। अतः सी पी सी यू से बड़ा होता है। आगे देखिए सेकंड क्वेश्चन, दूसरा प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दो, स्टील रबड़ की तुलना में अधिक लोचदार होता है, व्याख्या कीजिए। सवाल नंबर दो कहता है स्टील रबड़ की तुलना में अधिक इलास्टिक, अधिक लोचदार क्यों होता है? आंसर, रबड़ और स्टील यानी लोहा में से स्टील अधिक इलास्टिक होता है, चूँकि स्टील का यंग प्रत्यास्था गुणांक रबड़ की तुलना में अधिक होता है, इसी कारण से स्टील रबड़ की तुलना में अधिक लोचदार, अधिक इलास्टिक होता है। क्या बोला? रबड़ और स्टील में से स्टील रबड़ की तुलना में अधिक इलास्टिक, अधिक लोचदार होता है, क्योंकि स्टील का यंग प्रत्यास्था गुणांक रबड़ की तुलना में अधिक होता है। आगे देखिए सवाल नंबर तीन, प्रश्न नंबर थ्री को समझिए।
पलायन वेग को परिभाषित करें। देखिए पलायन वेग यानी इसका वेलोसिटी किसे कहते हैं। आंसर, वह न्यूनतम वेग, वह मिनिमम वेलोसिटी जिससे किसी पिंड को पृथ्वी तल से ऊपर की ओर फेंकने पर वह पिंड पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर निकल जाए और वापस पृथ्वी पर कभी ना आ सके, तो पिंड के इस वेग को पलायन वेग कहते हैं, इसके वेलोसिटी कहते हैं। इसे वी ई से प्रदर्शित करते हैं। पलायन वेग का डेफिनेशन क्या बोला? वह न्यूनतम वेग, वह मिनिमम वेलोसिटी जिससे किसी पिंड को पृथ्वी तल से ऊपर की ओर फेंकने पर वह पिंड पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर निकल जाए और वापस पृथ्वी पर कभी ना आ सके, तो पिंड के इस वेग को पलायन वेग यानी इसके वेलोसिटी कहते हैं। पलायन वेग को वी ई से प्रदर्शित करते हैं, क्योंकि पलायन वेग का इंग्लिश इसके वेलोसिटी होता है, तो शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा वी ई। आगे देखिए सवाल नंबर चार, प्रश्न नंबर फोर को पढ़िए और समझिए आंसर के साथ। सैन्यता गुणांक को परिभाषित करें और इसका बीमीय सूत्र लिखिए। सवाल नंबर चार क्या कहता है? सैन्यता गुणांक, सैन्यता गुणांक को परिभाषित करना है और इसका बीमीय सूत्र भी लिखना है। आंसर, किसी द्रव का सैन्यता गुणांक उस शयन बल के बराबर होता है जो एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल वाली द्रव की दो परतों के बीच कार्य करती है। जब परतों के बीच वेग प्रवणता एकांक हो। सैन्यता गुणांक का बीमीय सूत्र एम एल के पावर माइनस वन टी के पावर माइनस वन होता है। ठीक है, सैन्यता गुणांक का बीमीय सूत्र एम एल के पावर माइनस वन टी के पावर माइनस वन होता है। सैन्यता गुणांक का परिभाषा क्या बोला? किसी द्रव का सैन्यता गुणांक उस शयन बल के बराबर होता है जो एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल वाली द्रव की दो परतों के बीच कार्य करती है। जब परतों के बीच वेग प्रवणता इकाई हो, एकांक हो। सैन्यता गुणांक का बीमीय सूत्र एम एल के पावर माइनस वन टी के पावर माइनस वन होता है और इसका एस आई मात्रक पोएज होता है, पोएज। आगे देखिए सवाल नंबर पाँच, सवाल नंबर फाइव को समझिए। अनुदैर्ध्य तरंग और अनुप्रस्थ तरंग के बीच दो अंतर लिखिए। देखिए अनुदैर्ध्य तरंग यानी ध्वनि तरंग और अनुप्रस्थ तरंग यानी प्रकाश तरंग के बीच क्या अंतर है, दो अंतर को देखिए। आंसर, पहला अंतर, अनुदैर्ध्य तरंगों में कणों के कंपन करने की दिशा तरंग संचरण दिशा के समांतर होती है, जबकि अनुप्रस्थ तरंगों में कणों के कंपन करने की दिशा तरंग संचरण दिशा के लंबवत होती है। क्या बोला? अनुदैर्ध्य तरंगों में यानी ध्वनि तरंगों में कणों के कंपन करने की दिशा तरंग संचरण दिशा के समांतर होती है, जबकि अनुप्रस्थ तरंगों में यानी प्रकाश तरंगों में कणों के कंपन करने की दिशा तरंग संचरण दिशा के लंबवत होती है।
अब दूसरा अंतर देखिए, सेकेंड डिफरेंस। अनुदैर्ध्य तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि अनुप्रस्थ तरंगों के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। यानी अनुप्रस्थ तरंग सबसे अधिक निर्वात में ही तीन गुना टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड के चाल से चलती है। आगे देखिए सवाल नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः को समझिए और पढ़िए। सवाल नंबर छः को देखिए, सिक्स को। यदि सरल लोलक को चंद्रमा पर ले जाया जाए तो उसका व्यवहार कैसा होगा? क्या बोला? यदि सरल लोलक को चंद्रमा पर ले जाएंगे तो उसका व्यवहार कैसा होगा? आंसर, उत्तर, यदि सरल लोलक को चंद्रमा पर ले जाया जाए तो चंद्रमा की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान घटने के कारण सरल लोलक का आवर्तकाल का मान बढ़ जाएगा। क्या बोला? यदि सरल लोलक को चंद्रमा पर ले जाएंगे तो चंद्रमा की सतह पर पृथ्वी की सतह की तुलना में गुरुत्वीय त्वरण का मान एक बटा छः गुना कम होता है। यानी चंद्रमा की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान घटने के कारण सरल लोलक का आवर्तकाल का मान बढ़ जाएगा, क्योंकि सरल लोलक का आवर्तकाल और गुरुत्वीय त्वरण में व्युत्क्रमानुपाती का संबंध होता है। यानी आवर्तकाल और गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी के बीच उल्टा संबंध होता है, इसीलिए चंद्रमा की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान घटने से सरल लोलक का आवर्तकाल का मान बढ़ जाएगा। आगे देखिए अंतिम प्रश्न सवाल नंबर सेवन को, सवाल नंबर सात को समझिए। अनुप्रस्थ तरंग गति को परिभाषित कीजिए। देखिए अनुप्रस्थ तरंग गति क्या होता है। आंसर, जब किसी माध्यम में तरंग गति की दिशा माध्यम के कणों की दिशा के कंपन करने की दिशा के लंबवत होती है तो इस प्रकार की तरंगों को अनुप्रस्थ तरंगें कहते हैं। क्या बोला? जब किसी माध्यम में तरंग गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के लंबवत होती है तो इस प्रकार की तरंगों को अनुप्रस्थ तरंगें कहते हैं और समांतर होने पर उसे अनुदैर्ध्य तरंगें कहते हैं। तो लंबवत होने पर अनुप्रस्थ तरंगें और समांतर होने पर अनुदैर्ध्य तरंगें कहते हैं। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.